हलो जी नमस्ते आराम आप सभी का वेलकम हैं फिर से एक निव व्लोग में और आज है संदे और आज थोड़ा सा मैं लेट ही उठी हूँ साड़े छे बज़े वैसे तो साड़े पांच बज़े डेली उठना पड़ता है जब बच्चों का स्कूल चलता है तो आज है संदे तो मैं पहले मज़ाक यां पे को सुठी कर्दी थी और यहां पर पालठीन डाला हुआ था कि मैंने नहों रोफ्ट हुआ हुआ नंश्य समड़ में डालले के लिए लोगे उसे काफी मतर निकल जाता है तो यहाँ रूम जोका भीगो देती हूं इसके बाद जारू पोचा करूंगे ना तब पर यहां पर जारू पोचा करेंगे तब तक वच्षे सेे फूर जाएंगे और जरू आओंका मैंने लिए तो फटा फट displaced डूल के डाल दोंगे तो यहां पे देख सकते हो, यहां पे जाड़ो पोचा कर लिया है, पूरे घर में जाड़ो लगा लिया है, पोचा भी लग गया है, वस यह सिंग तो गंदा था, और यह दो-तीन दिन में इतना मतलब यहां पे जादा ही गंदा हो जाता है, क्योंकि सभी लोग यहां पे मतलब तो हाथों गेरा दूलते हैं और अपना फेस हो गेरा दूलते हैं तो छीटे जो आती हैं पुरे दिवाल हो गएरे पढ़ जाते हैं तो पुरा बद्दा लगता है पुरा गंदा लगता है तो दो त security में बस यहाँ पे हाथ लगाना ही पड़ता है तो अभी पूरा यहां पर सफाई करने जा रही हूँ और अभी यहां पूरा समान हटा दोंगी वैसे सारा समान जब भी चाहे बातरूम हो चाहे कोई चीज की सफाई करते है न तो पूरा समान हटा की सफाई करते है न तो और अच्छे सफाई हो जाती है और हटा करते हैं दो तो अच्छे संभी हो पाती है तो यह समय करते हैं बात रुटरूम भी सफाई कर दोंगा करें सब्सके बाद फटा-फट यह सफाई कर दोंगी तो यहां पर तीनों बात्रूम के जो सिंख है वो भी गंदे हो रखे हैं काफी मतलब गंदे वो रखे हैं और हमारे गर जो पुजा हुआ थे ना तो गेश्ट लोग भी आये थे तो हर जगा यूज हुआ है तो इसलिए बहुत ज़्यादा गंदा हो गया तब से मैंने साप भ कि लिए ना जूआ है तो हाँ जगाओ लो दो भी ऐी से मैंने साप गजाए बहुत जगजा हैं और हमारे तो हाँ गंदा है झाल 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 तो यहां पे पूरा अच्छे से साफ हो गया मैं आप सेट कर देती हूं पहले इसको सारा हटा लिया था पूरा फिर उसी जगह पे मैं सबको सेट कर देती हूं रगदेती हूं थो तो यह देख सकते हैं पूर अच्छी से मैंने चमका दिया इसको भी और अब चलते हैं डारेक्ट जो है बात्रूम में नहा दूल लेते हैं और अभी नहा वाकि मैं आ गई हूँ चत पे तो चत पे काफी तेज धूप है अदूप से बहुत डल लग रहा है तिनी तेज धूप है तो यहां पर देख सकते हों काफी धूप हो रखा है और यहां पर दो दो बाल्टी जो है फूल होकर कप्ड़े दूले गए हैं है aाई बाल्री धूप यह भी अब है अब है और अभी मैं जा रहूं लेंच बनाने हैं और लेंच में आज बनने जा रहे हैं हमारे गर पनीर आप लोग दे सकते हैं यहां पर पनीर कट करके भी रख दिया गया है तो यहां पर पनीर बनाने लेंच में और रोटी प्लाव ही बनने वाला है और आज हमारे गर पहली बार हमारे मौसा जी आ रहे हैं तो इसलिए मैं दोपार में ही पनीर बना रही हैं वैसे साम कोई बनाती हूं तो जब हुआ मतलब कोई भी गेस्ट अगर आता है न तो मेरे घर जाधा तर पनीरी बनता है पनीर क्योंकि लोग ज्यादा पसंद करते हैं बच्चे भी पनीरी काते हैं और भी कोई सब्जी अगर मैं बनाऊंगी तो खाएंगे नहीं तो कोई फायदा न तो मुझेभी काम करते करते कि 14 मेरा साड़ी करता है मुझे घर का काम करते करते जारोपुजा करते कप्रे दूलते पोचा जारोपुजा पूजा पार्ट सब करते मतलब और टाइम मेरा इतना ही हो जाता है तो अभी जो है बस लेंच बनाने जा रही हूँ यहां पे देख सकते हूँ यहां पर जारे हूँ पनीर के ग्रेवी बनाने वैसे मैं आप लोगे साथ कई बार सेयर करी हूँ और मैं हमेशा जो है अपने व् मासाले और बनाते हैं मतलब पनीड का तो पनीर counter ग्रेवी तेयार करते हैं zupełnie यहा पर पॉल नेटी हूं तो आप हुड़ा से आप नोटेश्ट प कीनव सीवेश बहुत है तो सेवत गरेवी विदी अच्छे कर दो तो यहाँ होटेजर पनीर का लाओ अघ्रता। तो बस यहां पर पनीर को हलका हलका जो है मैं भूज लेती हूं क्योंकि यहां पर कच्छा जो पनीर मैं डालती हूं तो सबको मेरे यहां कोई पसंद नहीं करता है सबका अलग लखाने का मतब टेस्ट होता है तो इधर मैं चड़ा देती हूं चावल और इधर बना लेती हूं सबजी क्योंकि अभी जो है सबको लग गई है भूख और मुसा जी भी अभी आई रहे हैं अभी फोन किया गया था तो अभी बस वह भी पहुंचने वाले ही हैं तो बस फटा फर जो यहां पे लेंस बना लेती हूं मैं अभी साम के बली रहे हैं ना चाय विजए पांच और यह दे सकते हैं यहां पर आज मिसकाम जो है बना कर लाएं है और अभी छप्रे से कप्रें आए हैं अभी जाने जारें इसको फोल्ड करना है और शप्रें गड़्दे डाले थे शुबह की टाइम तो अभी इसको भी ले आता है विच्छाना भी च तो गैसी यहां पे ढाल दी थी कद्दे और गद्दे अभी साम हो गए है आपी चट परसी ले आई हूं तो जैसे मतलब गद्दे अगरा धूप में डालते हैं ना तो इसका सेब जो है मतलब बिएड़ जाता है उच्छा नीच्छा हो जाता है और यह जो इसमें रूई भड़ी होती है ना cotton वह full जाता है तो तो इसलिए थोड़ा सेका सेफ ऐसे बिगड़ जाता है cotton मेरे यह जो रूइ वाले गद्ड़ी मतलब पति देओ को पसंद ए फॉर्म कमण में दर्द होने लगता है इसलिए हमेशा हम लोग पत्ले सा मतलब गद्दा यूज़ करते हैं जादा मतलब हाईवी वाला गद्दा यूज़ नहीं करते हैं तो अभी मैं बस ले आई हूँ छत पर से अब वही वेक्सीट मैं से विचा दियूं क्योंकि दुबारा जो हमने का दूसरा निकालेंगे तो दूलना पड़ेगा वही दूल दिया था अब सुख गया तभी मैं जो है लगा देती हूं अपना बेट से ही कर देती हूं तो बस यहां पर जब भी दूप में डालते हैं तो गद्दों का जो सेव होता है न मतलब बिगड़ी जाता है तो एक ही मैंने डाला था दोनों उठ खाके नहीं ले गया थे गद्दे हैं भारी देखने मताल ऐसे आप लोगों को मतलब पतले सा लग रहा होगा लेकिन बहुत भारी गद्दे हैं यह तो बस यहां पर बेट मेंने सहीं कर दिया है और अब भी देख सकते हूं यहां पर धेर सारे कपड़े जो चट पे मैं और फैलाना यह दो मतलब काम जो होता है बागी तो मैं काम बहुत कुछी कुछी से कर लूँगी पर यह मुझे बैट कर काम करना बहुत ज्यादा बोरिंग फिल होता है तो अभी जो है यहां पर बस कपड़े जो हैं बच्यों के अलग-अलग मैं यहां पर छाट रही हूं क कौन से करना है कुछ कपड़े जो है प्रेस नहीं करूंगी रख दूंगी बाकि बास ड्रेस प्रेस करने वाली हूं यहां पर तो यहां पर खुसी का ड्रेस है और वो तो अपना प्रेस मतलब करी नहीं पाएगी सुबह के टाइम मतलब यह होता है ना कि जल्दी-जल्दी नास्ता बनाओ फिर रेडी करना होता है यहां पर मुसकान जो प्रेस करी लेती है थोड़ा वो यह कर लेती है तो जब मैं प्रेस कर रहे थी बोली ममी मेरा भी कर दो खुशी का कर रही है तो मेरा भी कर दो तो बस अपना भी सूट हो गई प्रेस करना था और अभी खुशी गई हुई है ममी के घर तो अभी आएगे तो उसको भी पढ़ाना है उसको याद करवाना है याद नहीं है उसका सुबही चली गई थी जब यह गए हुए थे तो चली गई थी आप उसको भी लेकर आएंगे और बहुत मुश्किल होता है गास यह जो है वीडिय सब्सक्राइब करके अभी मैं एडिटिंग का काम करूंगी कर लूंगी और उसके बाद खुसी आ जाएगे तो इसको मैं पढ़ा होंगी तो फटा फटा जो है इसलिए थोड़ा सा और मैं इस व्लॉग के यहीं पर कर दूंगी एंड और मिलूंगी आप लोगों को एक निव लोग के साथ तब तक वाई वाई थैंक यू सुटाइब